ये वीडियो देखने के बाद excel में दोस्तों आप केवल सेकंड्स में dynamic charts क्रिएट कर सकते हो। आपको vlookup, offset जैसे हैवी formula यूज करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। मैं करके आपको दिखाऊंगा। मेरे पास ये डेटा है रीजन प्रोडक्ट सेल, यहाँ पे मैंने बना रखी है लिस्ट। अब लिस्ट में से कोई भी रीजन मैं करूंगा सिलेक्ट, तो उस रीजन में जो प्रोडक्ट सेल हुए हैं उनकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिखाई देगी। अब एक चीज़ आप यहाँ पे नोट करना, हर एक रीजन में नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स अलग-अलग हैं। यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया है वेस्ट, वेस्ट के अंदर 5 प्रोडक्ट हैं। अगर मैं यहाँ से लेता हूँ नॉर्थ, नॉर्थ में देखिए 4 हैं, और अगर मैंने यहाँ से लिया साउथ तो साउथ में 2 हैं। एक और मजे की चीज़ ये है, यहाँ पे मैं एक और प्रोडक्ट ऐड करता हूँ। मैंने साउथ लिया और यहाँ पे डाल दिया कंप्यूटर, कंप्यूटर, इसकी क्वांटिटी डाल दी 120। तो देखिए चार्ट में वो सब चीज़ ऑटोमेटिक अपडेट हो रही है। ये फुल्ली ऑटोमेटिक dynamic chart आपको सीखना है ना, तो इस video को आप देख लो। जैसा मैंने कहा सेकंड्स में आप dynamic charts क्रिएट कर सकते हो। मैं आगे लाइव आपको दिखाने वाला हूं, तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. सबसे पहले आपको डेटा कर लेना है सिलेक्ट और होम टैब पे जाना है। यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा फॉर्मेट एज टेबल का, यहाँ से कोई भी फॉर्मेट आपको सिलेक्ट करके लगा देना है। मैंने इस फॉर्मेट पे क्लिक किया, यहाँ पे एक छोटा सा चेकबॉक्स आपको मिलेगा माई टेबल हैज हेडर्स, इस पे टिक लगा के ओके कर देना। इससे क्या होगा, नया डेटा चार्ट में ऑटोमेटिक ऐड होता रहेगा। अभी आगे और बहुत कुछ हमें करना है, इतने से काम हमारा नहीं बनने वाला है। अब आपको क्या करना है, आपको इस सेल पे जाना है। आप एक सेल ले लीजिए जहां पे भी आपको ड्रॉप डाउन लिस्ट बनानी है। तो मैंने इस सेल पे क्लिक किया, यहाँ पे मुझे लिस्ट बनानी है रीजन्स की। सेल पे क्लिक करके हम जाएंगे डेटा टैब में, यहाँ पे हम जाएंगे डेटा वैलिडेशन पे। क्लिक करने के बाद यहाँ से लेंगे लिस्ट। अब लिस्ट में हम क्या करेंगे, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, यहाँ पे रीजन कॉमा लगा लगा के टाइप कर देंगे। अभी तो हमें पता है कि हमारे पास यहाँ पे 4 यूनिक वैल्यूज हैं, मतलब रीजन्स हैं। अगर यहाँ पे मान लीजिए रीजन की जगह सेलर हो या कोई और इन्फॉर्मेशन हो, वहाँ पे बहुत सारी यूनिक वैल्यूज़ हो सकती हैं, तो वो आप यहाँ पे कैसे सिलेक्ट करोगे, उसके लिए मैं एक formula आपको बता देता हूँ। मैं यहाँ पे लगाता हूँ, एक formula है इक्वल यूनिक। इसमें आपको क्या करना है, बस रेंज सेलेक्ट कर देनी है, ये आपको यूनिक वैल्यूज निकाल के दे देगा। ये देखिए 4 वैल्यूज इसने निकाल के दे दी हैं। आपकी जो रेंज है जो आपने इसमें सेलेक्ट की थी उसमें जितने भी यूनिक वैल्यूज होंगी ये सारी निकाल के आपको दे देगा। अब आप डेटा वैलिडेशन में डायरेक्ट इनको सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ऐसे करना है अगर आपके पास एक बहुत लंबी लिस्ट है और वहाँ पे बहुत सारे आइटम्स हैं, तो इस तरह से यूनिक आइटम्स आप निकाल लेना। मैंने इनको कर दिया डिलीट। मैं यहाँ पे जाता हूँ इस सेल पे डेटा, डेटा वैलिडेशन, यहाँ से ले लिया लिस्ट, और यहाँ पे मैंने क्या किया, east comma west comma north कॉमा साउथ, ये मैंने मैनुअली टाइप करके लिस्ट बना दी है। यहाँ पे देखिए नेम आ गई। अब यहाँ से मुझे क्या इंफॉर्मेशन निकालनी है, मुझे निकालनी है प्रोडक्ट एंड सेल्स की। तो मैंने इन हेडिंग्स को कॉपी किया, कंट्रोल सी, और यहाँ पे मैंने इनको कर दिया पेस्ट, कंट्रोल वी। ठीक है, अब हम करेंगे क्या, यहाँ पे एक formula लगाएंगे। formula है फिल्टर इक्वल फिल्टर। सबसे पहले यहाँ पे हमें देना होगा एरे। एरे का मतलब आपको क्या इंफॉर्मेशन निकालनी है, हमें यहाँ पे निकालना है प्रोडक्ट एंड सेल्स। तो हम प्रोडक्ट वाली हेडिंग के ऊपर इस तरह से कर्सर लेके आएंगे और क्लिक करेंगे तो ये देखिए पूरा कॉलम ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। इसके साथ ही हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी इसको भी सिलेक्ट करेंगे तो ये एक हो जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे जब ये एरो आ जाए ना तो लेफ्ट क्लिक दबानी है और दबा के रखना है और इस तरह से रेंज को खींच लेना है। आप डायरेक्ट ऐसे भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर बहुत सारा डेटा होगा तो इस तरह से सिलेक्ट करोगे तो कुछ सेकंड्स आपके वेस्ट हो जाएंगे। तो आपको ऐसे नहीं करना, आपको क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से जब एरो आ जाए लेफ्ट क्लिक दबा के रखो और इधर इसको खींच लो तो रेंज ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगी। कॉमा लगा दीजिए। उसके बाद क्या है, इंक्लूड मतलब कंडीशन आपको देनी है। तो हमें क्या चेक करना है, रीजन चेक करना है। रीजन कहाँ पे है, इस कॉलम में है। तो आप यहाँ से इसको सेलेक्ट कर सकते हो इक्वल करके। अगर यहाँ पे जो रीजन्स हैं ये इस सेल में जो रीजन लिखा है उसके बराबर हैं तो ये filter formula हमें वैल्यू निकाल के दे दे। ठीक है, बस ये formula हमें लगाना है। ब्रैकेट बंद करके एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए जो वेस्ट रीजन हमने सेलेक्ट किया है उसके जो आइटम हैं, जो प्रोडक्ट हैं वो निकल के आ गई हैं। अगर मैं यहाँ से लेता हूँ ईस्ट तो ईस्ट के निकल के आ गई। अगर मैं इस सेल को खाली छोड़ देता हूँ, मैंने खाली छोड़ दिया तो यहाँ पे एरर आ गया, कैल्स एरर। इस केस में आप इस कैल्स एरर को हटा के कुछ और भी लिख सकते हो। देखिए मैंने क्या किया, डबल क्लिक किया, यहाँ लास्ट में गई, यहाँ से ब्रैकेट को हटाया, कॉमा लगा दिया, if empty, if empty मतलब अगर आपका क्राइटेरिया खाली है तो आप क्या यहाँ पे दिखाना चाहते हो। तो मैंने डबल कोट्स में लिख दिया select any region, double quotes बंद कर दी, ब्रैकेट बंद कर दी, filter formula की एंटर प्रेस कर दिया। तो अगर आप यहां से कोई भी रीजन सेलेक्ट नहीं करोगे तो उस केस में ये जो टेक्स्ट है वो आपको लिखा दिखेगा। ठीक है, अब यहां से देखिए मैंने वेस्ट ले लिया, वेस्ट का डेटा आ गया। अब आपको कुछ नहीं करना, बस यहाँ डेटा में क्लिक कर लो, क्लिक कर लो कहीं पे। देखिए मैंने क्लिक किया तो ये ऑटोमेटिक रेंज हाईलाइट कर रहा है, ये एरे formula है, ये अपने आप रेंज ले लेगा, offset वगैरह की यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। तो आपको बस यहाँ पहले सेल पे क्लिक करना है, इंसर्ट पे जाना है और यहाँ से कोई भी चार्ट, कोई भी चार्ट आप ले सकते हो, कोई भी चार्ट ले लीजिए, क्लिक कर दीजिए, चार्ट बन गया।
तो मैंने सिंपल सा कॉलम चार्ट यहाँ पे इंसर्ट कर लिया है। अब आप यहाँ पे देखिए, इसका साइज़ थोड़ा सा कम कर लेता हूँ मैं, मैंने ये कम करके यहाँ पे रख दिया, ठीक है, इस तरह से। अब आप देखिए यहाँ से मैं कोई भी रीजन चेंज कर रहा हूँ तो चार्ट में वो ऑटोमेटिक दिखाई दे रहा है। अगर मान लीजिए मैं यहाँ साउथ में एक और आइटम ऐड कर देता हूँ, मैंने यहाँ पे साउथ का एक और आइटम ऐड कर दिया और यहाँ पे डाल दिया मैंने कंप्यूटर और इसकी क्वांटिटी डाल दी 130। तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक जो है चार्ट में वो डाटा अपडेट हो गया है। अब यहाँ टाइटल आप दिखा सकते हो, टाइटल यहाँ पे सेल्स आ रहा है केवल लिखा हुआ। आप यहाँ पे जैसे आप कुछ भी टाइटल दिखाना चाहते हो तो वो लिख सकते हो। कैसे लिखोगे देखिए, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, पहले आपको एक सेल पे क्लिक कर लेना, किसी भी एक सेल पे, और वहाँ पे वो टेक्स्ट मैसेज जो यहाँ पे आपको दिखाना है वो क्रिएट करना है। उसके बाद यहाँ पे हम उसको ऐड करेंगे। तो इस सेल पे मैंने कर लिया क्लिक, इक्वल करके मैंने यहाँ पे लिखा, ये आपने डबल कोट्स में लिख देना है और यहाँ स्पेस दे के कॉलन लगा के फिर स्पेस दे के डबल कोट्स बंद कर देनी है, एंड का साइन लगा देना है और साथ में आपको इस सेल में जो रीजन सेलेक्ट किया है आपने उसको सेलेक्ट कर देना है, एंटर प्रेस कर देना है। तो यहाँ पे देखिए product sales in region south, यहाँ पे ये मैसेज लिखा आ रहा है। अगर आप इसको चेंज करोगे, मान लीजिए वेस्ट लिया, तो यहाँ पे product sales in region west ये लिखा आ रहा है। अब आपको यहाँ पे इस शेप पे ये जो मैसेज है वो लेके आना है। तो इसके लिए आपको ज़रूरत होगी formula बार की। तो formula बार पे मैंने टिक लगा दिया। अब आपको इस सेल पे, इस शेप पे क्लिक करना है, क्लिक करना है, लाइन पे इसकी पे क्लिक कर लो एक बार, फिर formula बार में जाओ, इक्वल का साइन लगाओ, इस सेल पे क्लिक कर दो, एंटर प्रेस कर दो। तो ये देखिए इस सेल का जो मैसेज है वो चार्ट में आ गया है। अब आप यहाँ से चेंज करोगे, मान लीजिए नॉर्थ लिया तो product sales in region north, north का डाटा आपको दिख रहा है। आप इस सेल को हाइड भी कर सकते हो या इस सेल का फॉन्ट कलर आप चेंज कर सकते हो। मान लीजिए मैंने वाइट कर दिया, तो अब आप देखिए इस चार्ट को उठा के आप इसके ऊपर रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से आप लिस्ट में से जो है आइटम सेलेक्ट कीजिए, ये जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे अपडेट होता रहेगा। ये छोटा सा वीडियो दोस्तों आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हो सकता है। अब मैंने आपसे कहा था कि केवल सेकंड्स में ये चार्ट आप बना सकते हो, मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैंने ये सीट ले रखी है, टाइमर हम करते हैं स्टार्ट, डेटा सेलेक्ट करके जाना है होम टैब पे, यहाँ फॉर्मेट एज टेबल पे जाके कोई भी टेबल का फॉर्मेट हम लगा देंगे, ओके कर देंगे। अब यहाँ इस सेल पे जाएंगे, डेटा पे जाएंगे, डेटा वैलिडेशन पे जाएंगे, यहाँ से ले लेंगे लिस्ट, सोर्स में हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे टाइप करेंगे east west north south, enter press कर देंगे। तो ये लिस्ट यहाँ पे बन गई है। अब यहाँ से हमें प्रोडक्ट एंड सेल्स की इंफॉर्मेशन निकालनी है, तो मैंने हेडिंग्स कॉपी की, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, यहाँ पे लगाएंगे formula equal filter bracket open, इसमें हमें एरे देना है तो ये रेंज मैंने दे दी। तो कंडीशन में हम क्या करेंगे, ये कॉलम करेंगे सिलेक्ट, अगर यहाँ पे जो वैल्यू है वो इस सेल में जो वैल्यू है उसके बराबर है तो ये filter formula काम कर जाए। पहले सेल पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट पे जाएंगे, यहाँ से कोई भी कॉलम चार्ट या कोई और चार्ट कर देंगे सिलेक्ट, बस काम हो गया है। अब यहाँ से देखिए आप कोई भी जो है रीजन सेलेक्ट करके देखिए और ये dynamic chart प्रॉपरली काम कर रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। छोटा सा वीडियो है, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव हो सकता है आपके लिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करते जरूर जाना। अगले वीडियो में मिलता हूँ। Thank you दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।